जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा, जैसा कि आप पीछे बोर्ड पे देख रहे हैं। इसमें से कुछ जानकारियां जुड़ी हैं OROP 3 pension के बारे में, कॉरिजेंडम पीपीओ के बारे में, पेंशन मैसेज के बारे में। फिर दोस्तों मैं आपको कुछ जानकारियां दूंगा एरियर से जुड़ी हुई। पेंशनर के खाते में एरियर मिलना स्टार्ट हो गया है दो महीने का, तो इसी पे मैं आपको कुछ मैसेज दिखाऊंगा आगे और कुछ चीजें मैं आपको समझाऊंगा। कुछ जानकारियां वेलफेयर से जुड़ी हैं, कुछ जानकारियां लेफ्टिनेंट कर्नल आर के भारद्वाज जी ने दी हैं, कुछ जानकारियां पीएमआर के लिए है, कुछ जानकारियां पेंशनर के सवालों के जवाब को लेकर है। कुछ पेंशनर ने सवाल पूछे थे कॉरिजेंडम पीपीओ के बारे में, OROP 3 के बारे में, जो उनकी पेंशन में प्रॉब्लम है OROP 3 की, उसके बारे में। तो दोस्तों मैंने कुछ जवाब दिए हैं जो सुनना आपके लिए बहुत जरूरी है। और भी कुछ चीजें हैं वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। वीडियो में आप शुरू से लेकर आखिरी तक बने रहेगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत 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 इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारी अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। चलते हैं दोस्तों पहली जानकारी की तरफ। दोस्तों जैसा आपको पता है, जो पीएमआर हैं, जो प्री मैच्योर आए हैं, उनको OROP 2 नहीं दी गई, OROP 3 भी नहीं दी गई। जैसे मैंने आपको कल वाले वीडियो में बताया था कि जो प्री मैच्योर आए हैं उनको OROP के दायरे में लाने के लिए हमने कोर्ट केस किया है। जी हां दोस्तों, ताकि उनको OROP का लाभ मिल सके। दोस्तों भारत सरकार ने क्या किया कि जो पेंशनर्स, जो पीएमआर 1 जुलाई 2014 को या फिर 1 जुलाई 2014 के बाद आए हैं, उनको OROP नहीं दी गई, OROP 2 नहीं दी गई और OROP 3 नहीं दी गई। लेकिन दोस्तों भारत सरकार ने अपने नोटिफिकेशन में डेट चेंज कर दी, OROP 2 के नोटिफिकेशन में और OROP 3 के नोटिफिकेशन में। जो डेट होनी चाहिए थी 7 नवंबर 2015, इसको हटाकर गवर्नमेंट ने कर दिया 1 जुलाई 2014। यानी 1 जुलाई 2014 के जो बाद आए हैं उनको फायदा नहीं मिल रहा OROP 2 का या फिर 3 का, जो पीएमआर आए हैं। दोस्तों भारत सरकार ने यहां पे गलती करी। दोस्तों इसी पर एक लेटर निकला था आर्मी हेडक्वार्टर का, यह निकला था 23 अक्टूबर 2017 का। इसी लेटर को कोट करा गया है, जी हां दोस्तों, कोर्ट में, एएफटी में, ताकि इस लेटर के मुताबिक डेट चेंज करी जाए OROP के नोटिफिकेशन में, उसके लेटर में। जो डेट 7 नवंबर 2015 होनी चाहिए वो डेट कर दी 1 जुलाई 2014। तो दोस्तों सीधा सा यहां पे नुकसान किया है प्री मैच्योर रिटायरी का। बल्कि दोस्तों मेरा कहना तो यही है कि ये डेट सब हटाओ, कोई डेट मेंशन नहीं होनी चाहिए। जी हां दोस्तों, कोई डेट मेंशन नहीं होना चाहिए।
हर एक पीएमआर को OROP के दायरे में लाया जाए, चाहे वो कभी भी रिटायर आया हो। जी हाँ दोस्तों, भैया 30 जून 2024 तक तो बहुत से पीएमआर आए होंगे, रिटायर आए होंगे, तो उनको OROP के दायरे में लाया जाए, उनको OROP 3 दी जाए या फिर उनको OROP 2 दी जाए, जो पेंशनर 30 जून 2019 तक आए हैं। सीधा सा दोस्तों मेरा फंडा है कि जो पीएमआर आए हैं उनको OROP के दायरे में लाया जाए। ये जो डेट मेंशन कर रखी है 7 नवंबर 2015 या फिर 1 जुलाई 2014, इन सब डेट को कैंसिल किया जाए। जी हाँ दोस्तों, मेरा तो ऐसा मानना है और यही बातें हम कोर्ट में रखेंगे। भैया डेट चेंज क्यों करें? भारत सरकार ने 1 जुलाई 2014 कर दी, इस लेटर में बता रहे हैं कि 7 नवंबर 2015 करी जाए। अगर 7 नवंबर 2015 भी करी जाती है तब भी पीएमआर को OROP के दायरे से बाहर रखा जाएगा। ऐसा थोड़ी कि डेट चेंज करने से सभी पीएमआर को OROP का दायरा मिल जाएगा, ऐसा होगा कभी? दोस्तों ये सब गलतियां हैं। इस लेटर के मुताबिक तो यही कहा गया है कि 7 नवंबर 2015 होना चाहिए, वो डेट मेंशन होनी चाहिए OROP के नोटिफिकेशन में, जो कि भारत सरकार ने 1 जुलाई 2014 करी है। देखते हैं दोस्तों क्या जजमेंट आता है कोर्टों से, क्या बताते हैं वकील जज इसके बारे में देखेंगे दोस्तों। तो दोस्तों इस लेटर को भी रखा गया है कोर्ट में, ताकि जो भारत सरकार ने 1 जुलाई 2014 डेट रखी है उसको हटा के 7 नवंबर 2015 करा जाए पीएमआर के लिए। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों मैं बात करूंगा OROP 3 के पीपीओ में गलती को लेकर। सार्जेंट की पेंशन में गड़बड़ी है OROP 3 के पीपीओ में। सार्जेंट, हवलदार या फिर पेटी ऑफिसर यानी इक्वल रैंक, इनकी पेंशन में गड़बड़ी है। ऑनरी लेफ्टिनेंट, इनके पीपीओ में गड़बड़ी है। अब दोस्तों ऑनरी नायब सूबेदार, इनके पीपीओ में भी गड़बड़ी है। दोस्तों सबसे पहले आप ये मैसेज देखें जो मेरे पास आया था, इनका नाम है धर्मेंद्र सिंह। ये क्या लिखते हैं, रक्षित सर नमस्कार, मुझे ऑनरी नायब सूबेदार की OROP 3 में पेंशन 25,738 मिलनी चाहिए, पर यहां पर मुझे सिर्फ चौबीस हजार सात सौ तिरसठ बेसिक बनाई है। क्या यह सही है या गलत है? जानकारी और कार्रवाई के बारे में जानकारी दीजिएगा। दोस्तों आप यहां पे देखिए, इनका रैंक है ऑनरी नायब सूबेदार, इनकी सर्विस है 24 साल, इनकी पेंशन होनी चाहिए OROP 3 में पच्चीस हजार सात सौ अड़तीस। और जब इन्होंने अपना कॉरिजेंडम पीपीओ निकाला OROP 3 का, इसमें इनको हवलदार की पेंशन दे दी 24 साल की, कितनी? चौबीस हजार सात सौ तिरसठ। तो दोस्तों यहां पे ये गलती है। अब दोस्तों ये शिकायत डालेंगे, मैंने इनको बता दिया कि आप शिकायत डालिए इस फर्श पे या फिर सीपी ग्राम में भी शिकायत डाल सकते हैं। दोस्तों इनका पीपीओ सुधारा जाएगा, हालांकि जो इनको पेंशन मिलेगी अभी 30 तारीख को वो एक हवलदार की मिल जाएगी, क्योंकि इनकी हवलदार की पेंशन मौजूद है कॉरिजेंडम पीपीओ में, कितनी? चौबीस हजार सात सौ तिरसठ। दोस्तों ये गलतियां हैं, यानी और रैंकों की भी गलतियां नजर आ रही हैं।
OROP 3 के पीपीओ में, कॉरिजेंडम पीपीओ में। तो दोस्तों शिकायत तो ये डाल देंगे, लेकिन इतनी जल्दी गलती सुधरेगी नहीं, इतनी जल्दी पीपीओ ठीक नहीं होगा। हालांकि इनको पेंशन लेनी पड़ेगी 30 सितंबर को एक हवलदार रैंक की, क्योंकि पीपीओ गलत बन गया। अब देखते हैं कि अक्टूबर में इनका पीपीओ कब ठीक होता है। जल्दी से जल्दी अगर पीपीओ ठीक हो जाता है तो फिर पेंशन भी इनकी ठीक हो जाएगी, फिर पेंशन भी बढ़ी हुई Credit होगी इनको, अक्टूबर की पेंशन, सितंबर की इनको गलत मिलेगी। दोस्तों यही सब गलती हैं, तो इसलिए मैं आपको बहुत पहले से बताता आ रहा हूं अपने वीडियोस में कि एक बार आप अपना पीपीओ जरूर चेक करें, यानी जो आपकी रैंक है, सर्विस है, क्वालिफाइंग सर्विस है, उसके अनुसार ही आपका पीपीओ बनना चाहिए, वही पेंशन होनी चाहिए OROP 3 के पीपीओ में। हालांकि दोस्तों मैंने इनको गाइड कर दिया। दोस्तों ये जानकारी मैं आपको आगे दूंगा, इससे पहले मैं आपको कुछ पेंशनर के सवालों के जवाब बता देता हूं जो पेंशनर ने पूछे हैं। सबसे पहले दोस्तों पेंशनर पूछते हैं, बढ़ी हुई पेंशन का कॉरिजेंडम पीपीओ मिल गया है लेकिन मैसेज नहीं मिला। जी हां दोस्तों, इन्होंने कहा कि मुझे पीपीओ मिल गया कॉरिजेंडम पीपीओ OROP 3 का, लेकिन मैसेज नहीं मिला। दोस्तों भले ही आपको मैसेज ना मिला हो, लेकिन अगर आपका पीपीओ जनरेट हो गया तो आपको 30 सितंबर को बढ़ी हुई पेंशन मिलेगी, आपके खाते में बढ़ी हुई पेंशन आएगी अगर आपका कॉरिजेंडम पीपीओ इशू हो गया है। जितनी आपकी OROP 3 में पेंशन थी, बेसिक पेंशन थी, उस पे डीए 50% लगाकर आपको टोटल पेंशन मिलेगी 30 सितंबर को, भले ही आपके पास मैसेज ना आया हो। तो पहला तो आंसर ये हो गया। दूसरी जानकारी, रक्षित भाई good evening, I am retiree of 31 दिसंबर 2012। यानी दोस्तों इनका रैंक है सूबेदार मेजर वाई ग्रुप, ये रिटायर हो गए थे 31 दिसंबर 2012 को, 31 साल जॉब करके, 31 ईयर इनकी सर्विस थी। दोस्तों अभी इनकी बेसिक है 33,526, OROP 1 की ये बेसिक है, OROP 1 की, यानी 13,045 का 2.57। कितनी ये ले रहे हैं? 33,526। OROP 2 में इनको कोई फायदा नहीं मिला था, OROP 2 में इनको कोई फायदा नहीं मिला था। OROP 2 में इनकी पेंशन हो गई थी 31,725। हालांकि इनको ये पेंशन नहीं मिली, इनकी पेंशन प्रोटेक्ट हो गई थी, इनको मिलती रही 33,526, लेकिन OROP 2 में इनकी नहीं बढ़ी थी। लेकिन दोस्तों OROP 3 में इनकी पेंशन बढ़ गई है। इनकी पहले पेंशन थी 33,526, OROP 3 में हो गई है 34,425। तो दोस्तों अब इनको ये मिलेगी अगर इनका कॉरिजेंडम पीपीओ जनरेट हो गया है इस वाली पेंशन का 34,425 का, तो दोस्तों 30 सितंबर को इनको बढ़ी हुई पेंशन मिलेगी। अगर इनका कॉरिजेंडम पीपीओ जनरेट नहीं हुआ तो इनको फिर पुरानी पेंशन मिलेगी। जी हां दोस्तों, तो इनकी पेंशन बढ़ी है OROP 3 में। अगर आपको भी पूछना है आपकी बढ़ी नहीं बढ़ी तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। अगर आप अपनी पेंशन जानना चाहते हैं या अगर कोई कंफ्यूजन है आप नीचे कमेंट करिए जैसे इन्होंने की है।
चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। जय हिंद रक्षित सर, OROP 3 का कॉरिजेंडम पीपीओ अपलोड हो गया है और मेरी बेसिक pension ग्यारह सौ पचपन रुपए बढ़ी है और डिसेबिलिटी भी सात हजार चार सौ अड़तालीस से बढ़कर आठ हजार सत्तर रुपये हो गया है। Thanks Rakshit khanna, जय हिंद। जी हाँ दोस्तों, ये मुझे thanks कह रहे हैं। बिल्कुल दोस्तों, क्योंकि इनकी pension में कोई गड़बड़ी नहीं है। इनकी डिसेबिलिटी भी OROP 3 के अनुसार मिली और सर्विस pension भी OROP 3 के अनुसार मिली। हालांकि जो दूसरे पेंशनर हैं उनके पीपीओ में गड़बड़ी है, उनकी डिसेबिलिटी में गड़बड़ी है। कल मेरे पास फोन आया था एक पेंशनर का, उन्होंने कहा कि सर मेरा कॉरिजेंडम पीपीओ जनरेट हो गया, जो सर्विस एलिमेंट है, सर्विस pension है, वो तो OROP 3 के अनुसार मेंशन है, लिखी हुई है पीपीओ में, लेकिन जो डिसेबिलिटी दे दी वो पुरानी वाली दे दी OROP 2 के अनुसार। ऐसे भी बहुत से पेंशनर हैं जिनकी सर्विस pension ठीक मेंशन है लेकिन disability pension पुरानी दे दी, और बल्कि होनी चाहिए OROP 3 के अनुसार। दोस्तों ये एक लकी पेंशनर है, लकी है जिनकी सारी कुछ ठीक है OROP 3 के पीपीओ में, इनकी डिसेबिलिटी भी ठीक है और OROP 3 की सर्विस pension भी ठीक है, यानी सर्विस pension और disability pension OROP 3 के अनुसार इनको ठीक मिली है और वही इनके पीपीओ में शो हुई है और वही इनके खाते में आएगी 30 सितंबर को। हालांकि दोस्तों जिन पेंशनर की प्रॉब्लम है डिसेबिलिटी पे, वो शिकायत डालें। अगर उनको OROP 2 की डिसेबिलिटी मिल गई है OROP 3 के पीपीओ में, तो वो शिकायत डालेंगे, स्पर्श में शिकायत डालिए आप। चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। I received pension from bank but not as per OROP 3। दोस्तों जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि बैंक की तरफ से आपको pension मिली है defence पेंशनर को, लेकिन दोस्तों कुछ पेंशनर को pension मिली है पुरानी वाली, OROP 3 के अनुसार नहीं मिली। तो दोस्तों आपको वेट करना पड़ेगा अक्टूबर का। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि बैंक यहां पे कहीं ना कहीं लेट लतीफ करते हैं। स्पर्श आपको दे देगा, स्पर्श आपको दे देगा pension बढ़ाकर, एरियर भी दे देगा, लेकिन उससे थोड़ा पीछे चलेगा यहां पे बैंक और सीपीपीसी। सीपीपीसी थोड़ा पीछे चलेगा इस मामले में। तो दोस्तों आपको थोड़ा यहां पे वेट करना पड़ेगा। हो सकता है कि अक्टूबर की pension आपको बढ़कर मिले OROP 3 की, जो बैंक से pension ले रहे हैं, और जो इनको कल pension मिली बैंक के थ्रू वो बढ़कर नहीं मिली, पुरानी मिली है इनको। बहुत से ऐसे पेंशनर हो गए जिनको पुरानी pension मिली है। थोड़ा सा आप वेट करिए, लेकिन मिलेगा। चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों एक और पेंशनर है दिलीप गोगोई जी, काफी ये मैसेज करते हैं, ये पूछते हैं आज सितंबर 26 तारीख या फिर 27 तारीख हो गया है, मगर मुझे स्पर्श की तरफ से कोई मैसेज नहीं मिला pension का या फिर OROP 3। दोस्तों ये कह रहे हैं ना ही OROP 3 का कोई कॉरिजेंडम पीपीओ इशू हुआ है, ना ही उसका कोई मैसेज आया है और ना ही pension Credit का कोई मैसेज मिला है, सितंबर की pension Credit का एडवांस मैसेज नहीं मिला, ऐसा ये बता रहे हैं। इसमें इतना देरी क्यों हो रही है स्पर्श से? दोस्तों कई बार क्या होता है, कि आपके मैसेज जनरेट कर दिए जाते हैं, लेकिन वो आपके फोन पे नहीं आ पाते। कुछ ट्रिगर्ड मैसेज होते हैं जो आपको काफी लेट मिलते हैं या फिर बहुत पहले मिल जाते हैं। कई बार तो ऐसा होता है कि जो आपका एडवांस मैसेज है वो कई बार आपको अगले महीने मिलता है, ऐसा भी कई बार देखने को मिला है। हालाँकि दोस्तों आपके कुछ मैसेज यहाँ पे जनरेट करे गए हैं, कुछ पेंशनर को धीरे-धीरे मिल रहे हैं। अब ऐसा नहीं है कि आपका पीपीओ जनरेट नहीं हुआ या फिर पेंशन मैसेज नहीं आया या फिर OROP 3 का पीपीओ नहीं मिला, तो ऐसा नहीं है कि आपको पेंशन नहीं मिलेगी, पेंशन आपको मिलेगी, पेंशन आपको मिलेगी। तो इसके लिए दोस्तों आप वेट कर सकते हैं। अगर मैसेज आता है 30 तारीख तक, उससे पहले तो वेल एंड गुड। बस मैं इनको एक एडवाइस दूँगा कि एक बार आप pcda स्पर्श से भी पूछें, कस्टमर केयर पे बात करके, वो आपको आपकी एग्जैक्ट पेंशन बता देंगे जो 30 तारीख को आपके खाते में आएगी। आप अपनी सर्विस डिटेल, रैंक वगैरह बताएँगे उन्हें। आप उनसे पूछिए कि 30 सितंबर को मेरी कितनी पेंशन आएगी, बढ़ी हुई आएगी या फिर पुरानी पेंशन आएगी, या आप सीधा उनसे पूछिए कि टोटल पेंशन मेरी कितनी है जो 30 सितंबर को आएगी, वो आपको बता देंगे। उससे ही आप आइडिया लगा लेंगे कि आपको बढ़ी हुई पेंशन मिलने वाली है या फिर पुरानी मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि मेरा मैसेज नहीं आया या फिर मेरा पीपीओ जनरेट नहीं हुआ। कई बार क्या होता है कि पीपीओ जनरेट हो जाता है लेकिन स्पर्श की आईडी में शो नहीं होता, कई बार ऐसा भी होता है, या फिर पीपीओ जनरेट बाकी में नहीं होता pcda स्पर्श द्वारा। तो इसके लिए आप टेंशन मत लीजिए, मैसेज आए या ना आए पेंशन आपको मिलेगी, या तो बढ़कर मिल जाएगी या फिर पुरानी वाली मिल जाएगी। पेंशन आपकी रुकेगी नहीं, ये बात कंफर्म है। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों मैं आपको कुछ मैसेज दिखा रहा हूं, और दोस्तों ये मैसेज है पेंशनर के। कल रात से पेंशनर के खाते में OROP 3 का एरियर आना शुरू हो गया है। 2 महीने का ये एरियर है, जुलाई का और अगस्त का। हालाँकि मैंने आपको पहले ही वीडियो में बता दिया था कि 30 तारीख से पहले पहले आपको एरियर मिल जाएगा OROP 3 का, और वैसे ही हुआ। दोस्तों एरियर तो आपको मिल गया। अब काफी पेंशनर्स के कुछ सवाल हैं कि सर हमें मैसेज नहीं मिला सितंबर की एडवांस पेंशन का, और ना ही हमें पीपीओ जनरेशन का कोई मैसेज मिला है। दोस्तों अब इस मैसेज ने आपके कुछ डाउट क्लियर कर दिए हैं जिनको भी एरियर मिला है। दोस्तों अगर आपको एरियर मिल गया है और आपके पास मैसेज नहीं आया और ना ही कॉरिजेंडम पीपीओ का कोई मैसेज आया कि आपका कॉरिजेंडम पीपीओ बना है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब आपकी जो पेंशन आएगी सितंबर की वो बढ़ी हुई आएगी, जिनको एरियर मिल गया है और जिनके पास मैसेज नहीं आया, दोनों का, पीपीओ का भी और सितंबर की एडवांस पेंशन मैसेज का भी। अब आपकी सितंबर की पेंशन बढ़ी हुई आएगी, ये बात 100% क्लियर है। हालाँकि जिनका एरियर नहीं आया या फिर जिनके पास मैसेज नहीं आया सितंबर की पेंशन का, या फिर कॉरिजेंडम पीपीओ बनने का मैसेज नहीं आया, वो थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर सकते हैं।
आप थोड़ा यहाँ पे वेट करिए, आगे आने वाले दिनों में आपको एरियर भी मिल जाएगा और आपकी बढ़ी हुई पेंशन भी सैंक्शन हो जाएगी। दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं बहुत से पेंशनर के मैसेज है, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं किसी को छह सौ अठारह रुपए का एरियर मिला है। ये उन हवलदार का एरियर है पंद्रह साल के जिनकी ज्यादा पेंशन नहीं बढ़ी थी, दो सौ छह रुपए की बढ़ोतरी, दो सौ तीन रुपए की बढ़ोतरी हुई थी पेंशन में, तो इस हिसाब से उनका एरियर भी कम बना है। छह सौ अठारह रुपए सिर्फ Credit हुए हैं एरियर। फिर दोस्तों आप ऊपर देख रहे हैं पांच हजार चार सौ चौसठ रुपए इनके खाते में आए हैं। दो महीने का दोस्तों ये एरियर है। हालांकि दोस्तों कुछ पेंशनर कह रहे थे कि सर हमें लग रहा है ये तीन महीने का एरियर है। नहीं दोस्तों, आपका ये तीन महीने का एरियर नहीं है, दो महीने का ये एरियर है, जुलाई का और अगस्त का। और बाकी जो सितंबर की पेंशन है वो आपको बढ़ी हुई मिल रही है तीस तारीख को। तो दोस्तों मैंने कुछ पेंशनर का यहाँ पे एरियर भी कैलकुलेट किया है और बिल्कुल सही दिया है pcda इस ने, एरियर में कोई कमी नहीं है। हालांकि दोस्तों कुछ पेंशनर का एरियर गलत मिल गया, उन पेंशनर का एरियर गलत बन गया जिनके पीपीओ गलत जारी हुए हैं, जिनके पीपीओ में पुरानी पेंशन दे रखी है, OROP 3 की पेंशन नहीं दे रखी, जैसे कि ऑनरी लेफ्टिनेंट रैंक। दोस्तों जिनके पीपीओ गलत बने हैं, जैसे कि ऑनरी लेफ्टिनेंट के पीपीओ गलत बन गए थे, उनको पुरानी पेंशन दे दी थी इकतालीस दो सौ के हिसाब से। तो दोस्तों एरियर भी इनको इकतालीस दो सौ के हिसाब से मिला, कम एरियर मिला, बल्कि मिलना चाहिए था छियालीस तीन सौ के हिसाब से, छियालीस तीन सौ के हिसाब से मिलना चाहिए था। वो इस वजह से हुआ क्योंकि पीपीओ में गलतियां थी, पीपीओ सही नहीं बने थे, पीपीओ में पेंशन OROP 3 के अनुसार नहीं देती। तो इसलिए मैंने आपको पहले बता दिया था कि अगर आपका पीपीओ गलत बना है तो उसी के हिसाब से आपको गलत पेंशन मिल जाएगी और गलत एरियर कैलकुलेट हो जाएगा। तो वही इनके साथ हुआ, एरियर तो इनको मिल गया, लेकिन मिल गया इकतालीस दो सौ के हिसाब से, OROP 2 की पेंशन के हिसाब से। तो दोस्तों जब तक पीपीओ सही नहीं होगा, जब तक आपको कुछ सही नहीं मिलेगा। इनके पीपीओ में गड़बड़ी थी तो इस वजह से पेंशन भी इनकी गलत आएगी तीस तारीख को और एरियर भी इनको गलत Credit हुआ कल। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों सबसे पहले ये अपना पीपीओ ठीक कराएंगे आगे, उसी के बाद इनको सब कुछ ठीक मिलेंगी आगे। तो दोस्तों उन पेंशनर को गलत एरियर मिला है कल की तारीख में, कल रात से, जिनके पीपीओ में गड़बड़ी थी, जिनकी पीपीओ में गलत पेंशन दे रखी थी। तो दोस्तों यही कुछ जानकारियां हैं एरियर के बारे में। बाकी आप नीचे कमेंट कर सकते हैं कि आपको एरियर मिला या नहीं मिला, और जिनको नहीं मिला एरियर बैंक की तरफ से, सीपीपीसी की तरफ से, वो थोड़ा यहाँ पे इंतजार करें, आगे आने वाले दिनों में उनको भी एरियर मिल जाएगा। दोस्तों दोबारा मैं आपको एक बार सही से समझा रहा हूं कि जिनको एरियर मिल गया, कल रात से एरियर मिल रहा है, तो उनकी जो सितंबर की पेंशन है वो बढ़ी हुई आएगी, वो OROP 3 के अनुसार आएगी, भले ही उनके पास सितंबर की पेंशन का एडवांस मैसेज आया हो या फिर ना आया हो।
अब इसका मतलब है कि आपका कॉरिजेंडम पीपीओ जनरेट हो गया है। जिन भी पेंशनर्स के पास एरियर आ चुका है दो महीने का स्पर्श की तरफ से, उनका कॉरिजेंडम पीपीओ जनरेट हो गया है। हंड्रेड परसेंट उनका कॉरिजेंडम पीपीओ जनरेट हो गया है। भले ही वो स्पर्श की आईडी में ना दिख रहा हो, लेकिन कुछ टाइम बाद वो स्पर्श की आईडी में आपको दिख जाएगा। pcda स्पर्श ने आपका कॉरिजेंडम पीपीओ इशू किया है, तभी दोस्तों आपका एरियर आया है OROP 3 का, और जो उनकी पेंशन है वो 30 सितंबर को बढ़ी हुई मिलेगी OROP 3 के अनुसार। ये बात दोस्तों बिल्कुल कंफर्म है। तो दोस्तों आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे इस एरियर के मैसेज के आने से, आपको अब चिंता करने की जरूरत नहीं है। हालाँकि जिनको एरियर का मैसेज नहीं मिला, एरियर नहीं आया खाते में और ना ही मैसेज मिला, कुछ नहीं मिला, तो वो थोड़ा यहाँ पे वेट करेंगे। और दोस्तों अगर उनका कॉरिजेंडम पीपीओ इशू नहीं हुआ होगा तो फिर उनको पुरानी ही पेंशन मिलेगी। अगर उनका कॉरिजेंडम पीपीओ इशू हो गया है और एरियर नहीं मिला तो दोस्तों आप वेट कर सकते हैं। फिर अगर आपका कॉरिजेंडम पीपीओ इशू हो गया तो आपको फिर बढ़ी हुई पेंशन मिलेगी। तो दोस्तों यही सब चीजें थी जो मैंने आपको समझाई है। कुछ और जानकारियाँ हैं दोस्तों, वो भी मैं आपको समझा देता हूं। फिर दोस्तों एक और जानकारी, और ये जानकारी दी है लेफ्टिनेंट कर्नल आर के भारद्वाज जी ने। इन्होंने बताया कि कोई भी अगर आपको सर्कुलर देखने, defence के सर्कुलर, OROP के सर्कुलर, रिवाइज सर्कुलर पेंशन के बारे में, तो सीधा आप जाइए डीईएसडब्ल्यू डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे। इस पे आपको पेंशन सर्कुलर मिल जाएंगे, इस पे आपको echs के सर्कुलर मिल जाएंगे, वेलफेयर के सर्कुलर आपको इसमें मिल जाएंगे, और जो जनरल सर्कुलर है वो भी आपको मिल जाएंगे। यानी दोस्तों आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। जितने भी आपके सर्कुलर हैं, echs के, पेंशन के, वेलफेयर के, जनरल सर्कुलर, सब आपको डीएसडब्ल्यू डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे मिल जाएंगे। और दोस्तों वेबसाइट यहाँ पे मेंशन है, ये वेबसाइट है डीएसडब्ल्यू डिपार्टमेंट की, department of ex serviceman welfare की। सारी चीजें दोस्तों आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। कुछ पेंशनर्स OROP 3 की टेबल्स मांग रहे हैं कि हमें OROP 3 की टेबल्स दीजिए। हालांकि मैंने ग्रुप में शेयर कर दी है, लेकिन फिर भी वो पूछ रहे हैं कि टेबल्स में हमारी कितनी पेंशन है। दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, सीधा सा आप इस वेबसाइट पे चले जाइए, यहीं पे सारे सर्कुलर हैं, OROP 1 का, OROP 2 का, OROP 3 का, सारी टेबल्स इस वेबसाइट पे मौजूद हैं। वहां से आप डाउनलोड कर लीजिए, अपने फोन पर भी देख सकते हैं और अपने कंप्यूटर पर भी देख सकते हैं। इस साइट पे आपको सब कुछ सब कुछ मिलेगा। फिर दोस्तों मैं बात करूंगा यहां पे प्रेसिडेंट हमारी द्रौपदी मुर्मू जी का। दोस्तों इन्होंने विजिट किया था सियाचिन में, जो वहां पे जवान थे उनसे ये मिली जाके। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे कुछ चीजें खिला रही हैं हमारे जवानों को, उनसे बातचीत कर रही हैं। यहाँ पे हेलीकॉप्टर वगैरह कुछ खड़े हैं। दोस्तों सियाचिन की कंडीशन आप समझते होंगे कि कैसी है सियाचिन की कंडीशन, और ऊपर से जो यहाँ पे जवान लगे हुए हैं वो किस तरीके से ड्यूटी कर रहे हैं रात दिन एक करके, उनके ऊपर क्या बीत रही है। दोस्तों ये चली तो गई है वहां पे, लेकिन इनकी प्रॉब्लम्स क्या है, इनकी परेशानियां क्या है, वो भी जानना बहुत जरूरी है। अब दोस्तों यहाँ पे जो जितने भी जवान लगे हैं ये एक ना एक दिन तो रिटायर होंगे, बाद में इनको पेंशन मिलेगी। क्योंकि दोस्तों जो पुराने पेंशनर्स हैं जो रिटायर हो गए हैं, उन्होंने भी तो सियाचिन में ड्यूटी करी है, वहां पे भी उन्होंने जॉब करी है, देश की रक्षा करी है वहां पे खड़े होकर। तो दोस्तों उनकी प्रॉब्लम्स क्या हैं, मैं इनसे जानना चाहूंगा, इनकी प्रॉब्लम्स क्या है, इसको सुधारा कैसे जाएगा। मेन जो प्रॉब्लम है वो पेंशन में है, तो पेंशन में जो प्रॉब्लम्स हैं उसको दूर किया जाए। यानी दिवाली पे, दशहरा पे या फिर किसी ओकेजन पे ये जाते तो हैं, लेकिन एक्चुअल में जो प्रॉब्लम्स हैं उनका हल किया जाए इनके द्वारा, चाहे वो हमारे राष्ट्रपति जी करें या फिर प्रधानमंत्री जी करें। तो इन चीजों को भी देखना चाहिए, जैसे पेंशन में विसंगतियां, ये भी दूर होनी चाहिए। दोस्तों मेरा बस आग्रह इनसे यही है कि आप भले ही जा रहे हैं अच्छा है, मिल रहे हैं जवानों से अच्छा है, लेकिन जो प्रॉब्लम्स हैं उनको भी दूर किया जाए, चाहे वो पेंशन से जुड़ी प्रॉब्लम हो, चाहे फिर वो किसी और से जुड़ी प्रॉब्लम हो। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई हैं। I hope सारी जानकारी आप अच्छे से समझ गए होंगे। बाकी आप पे कोई और सवाल हैं तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी जानकारियां आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। तब तक ले दोस्तों मैं वीडियो एंड करता हूं। दोस्तों चैनल आपको अच्छा लगता है तो चैनल को आप शेयर करिए, वीडियो को लाइक करें और चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit Khanna. Thank you so much.